सभी फार्मरों को मेरा नमस्कार, सत श्री अकाल। आज हम मानसा शहर में एक देसी काऊ के फार्म पर पहुंचे हैं और ये काफ़ी अनुभवी किसान हैं जो कि एक देसी काऊ का फार्म चला रहे हैं। आओ आज हम उनसे बातचीत करते हैं। नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि आपको कितना समय होगा ये फार्म चलाते हुए?
सर अ, मुझे अप्रोक्सीमेटली सात साल के करीब हो चुके हैं जी।
ठीक है सर।
हाँ जी, उससे अ, उससे पहले हम अ, शहर के अंदर जितनी भी बेसहारा गायें घूमती थी, अ, सिर्फ गायें नहीं उसमें डॉग्स भी आ गए, अ, एक दो बारी ऊँट वगैरह भी मिले हमें जिनको जो इंजर्ड थे और घर से निकाल दिए गए थे।
हाँ जी।
बैल, गायें, सब जो भी एनिमल हमें मिलते थे बीमार, हम उनका ट्रीटमेंट करवाते थे पकड़ के।
ठीक है। ठीक है।
तो तब से ये मेरा शौक़ जागा था, पर गायें घर में रखने की एक इच्छा जो थी वो जब मैं छोटा सा था, मैंने अपनी होश संभाली थी, तब से ये मन में थी मेरे हमेशा से।
ठीक है जी। और आपकी एजुकेशन क्या है सर?
सर अ, मैंने पहले इंजीनियरिंग की, BTech from electronics and communication.
ठीक है सर। ठीक है।
उसके बाद कुछ समय जॉब करके फिर मेरा इंटरेस्ट थोड़ा सा एग्रीकल्चर की तरफ आया, तो मैंने बीएससी एग्रीकल्चर भी अपनी कंप्लीट की।
ठीक है। ठीक है जी।
उसके बाद फिर जॉब की। आजकल मैं अपना खुद का बिजनेस कर रहा हूँ और साथ में ये अपना शौक़ पूरा कर रहा हूँ।
ठीक है सर। इतना पढ़ा लिखे होने के बावजूद भी आपने ये कित्ता क्यों चुना?
सर इंटरेस्ट की बात तो ये है कि स्टार्टिंग से ही मन में थी एक, और कभी भी इनको मैंने प्रॉफिट के तौर पे या कमाई के तौर पे अपने पास अ, नहीं रखना शुरू किया था।
ठीक है।
और इनको आज भी शौक़ है, उस दिन भी शौक़ था, पर शौक़ के साथ अगर कुछ कमाई हो जाए तो उसमें कोई बुरी बात भी नहीं है।
ठीक है।
तो मैं एक नॉर्मल गाय से मैंने शुरू किया था जो बेसहारा थी। पहली दो गायें मेरी बेसहारा ही थी जो मेरे घर पे आई थी, और उनको मतलब सड़क पे ऐसे घूमने से बचाने के लिए मैंने एक छोटा सा प्रयास किया था।
ठीक है। ठीक है सर।
उसके बाद मन में एक ख्याल उठा कि अ, अ, मैं एक गाय को पाल रहा हूँ और उसका बछड़े को बछड़ी को तैयार करने में पचास साठ हज़ार रुपये मिनिमम हर फार्मर का लग ही जाता है, चाहे वो किसी ब्रीड का हो चाहे ना हो।
ठीक है जी।
तो तब मेरे दिमाग में थोड़ा सा स्ट्राइक किया कि क्यों ना ऐसी गाय को भी साथ साथ तैयार किया जाए जिसकी मार्केट वैल्यू अच्छी है। और gir गाय की तरफ मेरी अट्रैक्शन बहुत पहले से थी, तो मैंने gir गाय को चुना और साथ साथ पैरेलल में मैंने साहिवाल को तैयार करना स्टार्ट किया।
हाँ जी। ठीक है।
तो उसके साथ साथ फिर अब अपने घर की होम ब्रीड मैंने तैयार कर ली है उन सात सालों में।
ठीक है जी।
आप मेरे पीछे ये देख सकते हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
और अब थोड़ा सा ऐसा फील होता है कि हम अब कुछ प्रॉफिट में आ सकते हैं।
ठीक है। हम आप अपने पीछे देख रहे हैं जी gir cow है।
हाँ जी।
ठीक है। आपने gir गाय और देसी गाय को गाय को ही क्यों चुना? क्यों क्योंकि ये ज़्यादातर फार्मर एच एफ जर्सी विदेशी गाँव का फार्म चला रहे हैं। इस dasi cow को चुनने के पीछे क्या रीज़न है आपका?
सर बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने। आ, सभी किसान पशुपालक भाइयों को इस चीज़ का डिफरेंस जानना ज़रूरी है।
ठीक है।
आ, देसी गाय और एचएफ या जर्सी का सबसे मेन जो अगर हम ये माने डिफरेंस है वो है इनकी मिल्क क्वालिटी।
ठीक है। ठीक है।
मिल्क क्वालिटी जो अगर इनकी जो फैट होगी, मिल्क फैट होगी देसी गाय की, मेरे फार्म की मैं आपको बात कर रहा हूँ, अप्रॉक्सीमेटली अगर पूरे फार्म की ही फैट उठाई जाए तो साढ़े पाँच से पाँच सात या छः तक जाती है।
हाँ। ठीक है। ठीक है।
और अगर आप एचएफ का ऐसे उठाएंगे तो एचएफ की फ़ैट अप्रॉक्सीमेटली तीन के करीब रहती होगी।
हाँ जी हाँ जी।
दूसरी बात सर, देसी गायें मैंने सबसे पहले इसलिए रखी थी कि मैं अपनी फैमिली की हेल्थ को मेंटेन कर पाऊँ, अपनी हेल्थ को मेंटेन कर पाऊँ।
ठीक है।
और आप किसी भी रिसर्च को पढ़ेंगे, किसी भी वेद या ग्रंथ को पढ़ेंगे तो देसी गाय के दूध को, घी को हमेशा एक अमृत के समान ही माना गया है। तो ये सबसे बड़ा रीज़न था।
हाँ जी हाँ जी।
बाकी अगर हम कुछ और रिसर्च पेपर वगैरह देखते हैं तो इसमें ये बताया जाता है कि देसी गाय हमें इतनी पॉजिटिविटी देती है कि बहुत लोग उनके ऊपर सिर्फ हाथ फेर के अपना ब्लड प्रेशर वगैरह कंट्रोल कर रहे हैं, बहुत बीमारियों से खुद को बचा रहे हैं।
हाँ ठीक है। हाँ जी हाँ जी।
तो ये कारण था कि एचएफ और जर्सी ना रखने की बजाय मैं देसी गाय की तरफ गया।
ठीक है।
हाँ जी।
एक और जानना चाहूँगा आपसे कि जो एच एफ और जर्सी गाय है वो अपने एनवायरनमेंट के अनुकूल नहीं है।
हाँ जी। नहीं है, बिल्कुल
ठीक है, इनकी कोई समस्या तो नहीं है देसी काऊ की अपने एनवायरनमेंट की?
नहीं सर, ये बहुत ज़रूरी बात है जो मैं किसान भाइयों को बताना चाहता हूँ।
ठीक है जी।
अभी हम लोग मार्केट में क्या देख रहे हैं कि बीमारियाँ बहुत ज़्यादा फैल रही हैं, बहुत ज़्यादा फैल रही हैं। मतलब लोग हॉस्पिटल में इतनी ज़्यादा आपको संख्या में लोग मिल जाएंगे जितने आपको पार्क में या किसी और जगह नहीं मिलेंगे।
ठीक है जी।
उसका कारण सबसे बड़ा जो हमारी फूड हैबिट हमने ख़राब कर ली है वो तो है ही है, पर एक चीज़ मैं जो ये मेरा पर्सनल व्यू है जो मैं किसी के ऊपर थोप नहीं रहा हूँ, मैं एक नॉर्मल बात आपको बता रहा हूँ।
ठीक है। हाँ जी हाँ जी।
एक एनिमल को हम उस एनवायरनमेंट में या उसके लिए एक फेक एनवायरनमेंट बना के उसको रख रहे हैं।
ठीक है।
आप अगर गांव में जाओगे तो आप देखोगे कि जो एचएफ वाले फार्मर्स हैं उनकी गायों की बहुत बुरी हालत होती है गर्मियों में, स्पेशली अब गर्मियाँ स्टार्ट हुई हैं, आज से एक अभी हालत ख़राब होनी शुरू हो गई होगी, एसी में उनको रखा जाता है तो अब और बीमारियों से भरी हुई होती हैं गायें।
ठीक है। हाँ जी हाँ जी। ठीक है हाँ जी। ठीक है जी।
कारण क्योंकि वो एनवायरनमेंट में एडजस्ट ही नहीं हो रही, हम ज़बरदस्ती उनको एडजस्ट करवाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि हम हाई मिल्क ले सकें।
ठीक है। हाँ जी हाँ जी।
तो अब आप सोचिए भी जो इस एनवायरनमेंट में खुश नहीं है तो उसका जो दूध निकल रहा है जो कि एंटीबायोटिक और हार्मोन से युक्त है, बहुत ज़्यादा मतलब बीमारियों के कारण उनको ये चीज़ें दी जाती हैं, तो क्या वो दूध एक अच्छा दूध होगा, पीने लायक दूध होगा?
ठीक है जी।
क्या वो हमें अच्छा शरीर, हेल्दी शरीर दे सकता है?
ठीक।
पर देसी गायों में, जैसे आपने पूछा, देसी गायों में ये बिल्कुल ही उलट है जी काम इसका।
ठीक है।
देसी गायें, अगर मेरी गायें आप दोपहर के समय आओ तो आपको धूप में घूमती हुई मिलेंगी और बहुत सी गायें आपको बछड़ियाँ ऐसी दिखा दूंगा जो जाके धूप में ही बैठती हैं और उनकी बॉडी के ऊपर एक परसेंट भी उसका असर नहीं है।
हाँ जी।
ये पसंद करती हैं धूप को और हर एनवायरनमेंट में अपने आप को एडजस्ट करने की इनमें ताकत है, क्षमता है।
ठीक है। ठीक है। ठीक है।
इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है इनका, बीमारियां बहुत ही कम आती हैं।
ठीक है। ठीक।
जितना हार्ड रखोगे इनको ये उतनी ही स्वस्थ रहती हैं।
ठीक है। ठीक है।
हाँ जी,
एक ये बात है सर जी कि चलो आपकी बात तो ये मानकर किसी किसान भाई को विदेशी गाय रखने का शौक़ है, ठीक है जी, वो गाय को ब्रीड करेक्टर को कैसे पहचाने?
ठीक है जी। जी सर, ब्रीड करेक्टर देखो, देसी गायें किसको कहा जाता है? इंडिया की जो भी ब्रीड है, इंडिया की अप्रॉक्सीमेटली आज के समय में शायद अट्ठाईस ब्रीड्स को रजिस्टर किया गया है, तो ये सभी देसी गाय में मानी जाएंगी।
हाँ जी, हाँ जी। ठीक है जी। हाँ जी।
उसमें gir, साहिवाल, राठी, हरियाणा, कांकरेज, खिल्लर, जो भी गाय हैं ये सब देसी गाय के अंदर ही आती हैं।
ठीक है जी।
अब किसान को सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि उनका इंटरेस्ट कौन सी ब्रीड के अंदर है।
ठीक है।
अब जैसे मेरा gir के अंदर इंटरेस्ट था तो gir के ऊपर मैंने रिसर्च की, मैंने लोगों की हेल्प ली, मैंने लोगों से बातचीत की, फिर जाके धीरे धीरे मुझे gir के बारे में समझ आया।
हाँ जी, हाँ जी। ठीक है।
साहिवाल में भी कुछ कुछ इंटरेस्ट था, तो साहिवाल के जो मार्केट में जो ब्रीडर्स बैठे हैं और जो एक जेन्युइन आपको रास्ता दिखा सकते हैं, जेन्युइन सलाह दे सकते हैं, उन लोगों से मैंने बात की, उनको रिस्पेक्ट दी और उनसे जब चीज़ें पूछी गई तो उन्होंने मुझे हेल्प भी की और मेरे को चीज़ें बताई, नॉलेज दी।
हाँ जी, हाँ जी। ठीक है जी।
तो उस उन चीज़ों को देख देख के मैंने रिसर्च कर करके चीज़ों को समझा और फिर अपनी गायों की सिलेक्शन की।
ठीक है।
हाँ जी।
और हम देख ही रहे हैं कि आपके पास काफ़ी गायें हैं जो कि ज़्यादातर gir नस्ल की हैं।
हाँ जी।
और आपका ब्रीडिंग का क्राइटेरिया क्या है?
सर, ब्रीडिंग देखो मैं आपको बताता हूँ जी, अगर आपको डेयरी में या ब्रीडिंग फार्म में सक्सेसफुल होना है तो उसका एक ही मंत्र है।
ठीक है जी। हाँ जी।
वो लोग आपको कुछ भी कहें, जो मैंने अपने एक्सपीरियंस से फील किया है, उसका एक ही मंत्र है कि आपको अच्छे बुल की सिलेक्शन करनी है, अच्छी गाय की सिलेक्शन करनी है।
ठीक है। ठीक है जी।
और अब अच्छा बुल और अच्छी गाय कैसे क्या होती है, मैं आपको उसको भी थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ।
ठीक है जी।
एक गाय जो चाहे एवरेज मिल्क दे रही है, बारह तेरह चौदह लीटर दूध भी दे रही है, पर वो बहुत लंबा समा दूध दे रही है, तो उसको मैं एक अच्छे गाय के अंदर काउंट करूंगा।
ठीक है जी। हाँ जी।
एक गाय जो बारह लीटर से भी शुरू हो रही है और चार लीटर पाँच लीटर पे दस महीने बाद ड्राई हो रही है, तो मैं ये मानूंगा कि वो गाय ने बहुत अच्छा दूध दिया, वो गाय आपके फार्म को बचा सकती है।
ठीक है जी। ठीक है जी।
तो जो गायों को सिलेक्ट करने का मेरा क्राइटेरिया था वो यही था कि पता करो कौन सी गाय लंबा समा दूध देती है, जो ब्रीड करेक्टर में अपनी चाहे एवरेज हो, क्योंकि सुंदरता को हम राइट नेक्स्ट जनरेशन में करेक्टर्स को मेंटेन कर सकते हैं, पर अगर आपके एनिमल में दूध नहीं है तो आप ये भी बोल सकते हो कि शायद दस साल तक भी दूध आप ना जनरेट कर पाओ।
हाँ जी। ठीक है जी। हाँ जी, हाँ जी। सही। हाँ जी।
हो सकता है नेक्स्ट जनरेशन में आ जाए, पर चांसेस बहुत कम है।
ठीक है। ठीक है।
और बुल सिलेक्शन के अंदर भी मैंने पेडिग्रीज चेक की।
जी सर जी, जैसे हम देख रहे हैं कि इंटरनेट का युग है, जो ब्राज़ील ने काऊ तैयार की है उसको देखकर आजकल के जो फार्मर हैं वो कौन सी भी गाय हो, जो है चाहे वो एच एफ हो चाहे वो जर्सी हो, कौन सी भी गाय हो, वो उसके अंदर ना गिर का टीका रखवा रहे हैं। ये कितनी बात सही है, कितने हद तक सही है ये बात?
सर ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है।
ठीक है।
तो अगर मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आपके घर पे राठी खड़ी है तो उसको राठी का सीमन यूज़ करिए, साहीवाल खड़ी है उसमें साहीवाल यूज़ करिए, एच एफ खड़ी है एच एफ का यूज़ करिए। जो ब्रीड है उसको प्योर में रखिए। प्योर से आप जब कभी भी कुछ सेल करते हैं तो उसका अच्छा मूल्य आपको मिल जाता है, तो आप नुकसान से बच जाते हैं।
सही।
उस पैसे से आप एक प्योर gir खरीद सकते हो अगर आपका इंटरेस्ट है।
ठीक है।
प्योर साहीवाल में है, प्योर साहीवाल खरीद सकते हो।
ठीक है।
पर कहाँ पे बात घूम जाती है कि लोग ब्राज़ील से इतना इम्प्रेस हो गए। नो डाउट ब्राज़ील ने बहुत अच्छा काम किया, पर क्या हुआ कि हमें ये लगता है कि गिरलैंडो तैयार कर लेते हैं ज़्यादा दूध के लिए। तो मैं ये भी बता देता हूँ, गिर लैंडो इतना आसान नहीं है तैयार करना।
ठीक है।
गिर लैंडो के लिए तीन से चार जनरेशन लगती हैं।
ठीक है।
परसेंटेज के हिसाब से एच एफ और gir के ब्लड को मेंटेन किया जाता है।
ठीक है।
उसके बाद जाके जो एंड प्रोडक्ट हमें हमारे पास चार से पाँच जनरेशन के बाद निकलता है वो gir लैंडो होता है।
हाँ जी, हाँ जी।
सिम, सिंपल gir के अंदर एच एफ के अंदर gir डाल देने से हमारे पास gir लैंडो तैयार नहीं हो सकती।
ठीक है।
और अगर ब्राज़ील से कुछ सीखना है तो हमें ये सीखना चाहिए कि ब्राज़ील ने अपने पिछले सौ साल के अंदर बहुत ही मेहनत करके, बहुत अच्छी बुल सिलेक्शन करके अपनी ब्रीड को तैयार किया है।
हाँ जी। ठीक है।
उनका मेनली फोकस रहा udder and milk and long lactation.
ठीक है।
उन्होंने करेक्टर्स के साथ थोड़ा सा ध्यान कम दिया या उन्होंने उसको इम्पोर्टेंस कम दी, पर जिस चीज़ जो चीज़ एक किसान को बचा सकती थी वो था गाय का कॉम्पैक्ट अडर, गाय का हाई मिल्क और गाय का लॉन्ग लैक्टेशन और इम्यून सिस्टम।
ठीक है। ठीक है। ठीक है। ठीक है। ठीक है।
उन्होंने ये चारों चीज़ें बहुत अच्छे से मेंटेन करके और अपने हर्ड को तैयार किया और आज ब्राज़ील ऑल ओवर वर्ल्ड में अपना नाम कमा रहा है और gir को ब्राज़ील इंडिया से ज़्यादा फेमस कर रहा है।
ठीक। ये भी कोई शक नहीं है कि उनने बहुत अच्छी गिर तैयार की है।
बिल्कुल जी सर।
आ, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि उनका बुल सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या था?
सर बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट होता है बुल का एक ब्रीडिंग के अंदर।
ठीक है जी।
अगर आपने बुल सिलेक्शन पुअर कर दी तो तीन साल बाद आपको समझ में आएगा कि आपने बहुत ही बड़ी गलती कर दी और सब कुछ ख़त्म हो चुका है।
ठीक है जी।
पर ब्राज़ील ने ये बहुत समझदारी का काम किया। इंडिया के इंडिया में जैसा चल रहा है कि बस पीक मिल्क देखा और बुल सेलेक्ट कर लिया, नहीं, उन्होंने ऐसा नहीं किया। अगर आ, मैं आपको ब्राज़ील के बारे में बताऊं तो शायद दस बुल एक ब्रीडिंग के लिए निकलते हैं और दस में से शायद एक या दो बुल को सिलेक्ट किया जाता है।
वो एक या दो बुल में आगे उनकी, उनको सीमन नहीं यूज़ किया जाता जी, उनका।
ठीक है जी।
मार्केट में प्रोवाइड नहीं किया जाता कि ये सिलेक्ट हो गया तो इसका सीमन मार्केट में दे दो, नहीं।
ठीक है।
उसके बाद उस, उन बुल्स को, बुल के सीमन को फार्म्स के अंदर यूज़ किया जाता है। उनके बच्चे देखे जाते हैं, अगर वो बच्चे जितना एक्सपेक्टेड था उससे, उसके बराबर या उससे ज़्यादा परफॉर्म कर रहे हैं और उनकी बीमारियां चेक की जाती, उनका अडर चेक किया जाता, अगर वो सारी चीज़ें एकदम इक्वली जो ब्रीडर चाहता था वैसा था तो तो प्रोजनी टेस्टिंग के बाद उस बुल के सीमन मार्केट में आएंगे, वरना वहाँ पे उस बुल को रोक दिया जाएगा।
हाँ जी हाँ जी। ठीक है। ठीक है।
इसलिए ब्राज़ील ने बहुत ज़्यादा कम समय में बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली। ये बुल सिलेक्शन का क्राइटेरिया था प्रोजनी टेस्टिंग।
ठीक है। ठीक है।
प्रोजनी टेस्टिंग के बाद उन्होंने फिर बुल को मार्केट में उतारा, तो इसलिए आज ब्राज़ील बहुत आगे है।
ठीक है।
अगर हम लोग आज से ये चीज़ शुरू कर लें कि प्रोजनी टेस्टिंग के बाद ही मार्केट में बुल प्रोवाइड किए जाएं, स्पेशली गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट है कि गवर्नमेंट अगर इतना सा काम कर ले तो जो हमारा गौ पालन है वो आज जिस स्तर पे है उससे बहुत ऊपर उठ सकता है।
सही। हाँ जी। ठीक है।
और एक और छोटी सी बात मैं ऐड कर देना चाहूँ, जी है सायर सुपीरियर एनिमल जेनेटिक्स, ये बहुत बड़ा काम कर रहा है, ये प्रोजनी टेस्टिंग के ऊपर काम कर रहा है। और अगर इनके आप साहिवाल बुल्स के सीमन यूज़ कर रहे हो तो नो डाउट आपके बच्चे में करेक्टर्स और मिल्क दोनों चीज़ हंड्रेड परसेंट आएंगी।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी सर जी, आपकी अपनी ये वीडियो देखकर काफ़ी लोग भी इस धंधे में आना चाहेंगे।
बिल्कुल सर।
ठीक है, और वो इस धंधे को लाहेवंद कैसे बना सकते हैं?
सर उसके लिए आ, सबसे ज़रूरी है जो आप अपना फार्म शुरू करने के लिए या ऑलरेडी आप फार्म चला रहे हैं उसमें कुछ और अगर आप गायें ऐड करना चाहते हैं तो उनकी सिलेक्शन थोड़ी सी अच्छी होनी चाहिए।
हाँ जी। ठीक है जी।
अभी हम लोग क्या करते हैं कि हमें गाय की ज़रूरत पड़ी, हम मंडी में चले गए, मंडी में एक गाय खड़ी है जिसका एक दिन से दूध रोक रखा है, तो आप कैसे पहचान सकते हैं कि ये गाय कितना लंबा दूध देने वाली है आपको?
ठीक है। ठीक है।
एक्चुअल में हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, हम जब भी गाय सेलेक्ट करते हैं ना, हम सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछते हैं, पीक मिल्क कितना दिया। पीक मिल्क आपको कभी भी आगे नहीं बढ़ा सकता। अब सामने वाले किसान ने भी आपको सच बता दिया कि पीक मिल्क जी मेरे को अठारह लीटर दिया, पर आपको पता वो अठारह लीटर कितने महीने दिया। हो सकता है मोस्टली आप, ये एक प्रैक्टिकल बात बता रहा हूँ, मोस्टली गायें में ये चीज़ देखी गई है कुछ गायों में कि जैसी ही वो कंसीव हो जाती हैं, दो तीन महीने दूध देते हो जाती हैं, वो लात मार जाती है, गायें दूध देना बंद कर देती है। तो क्या ऐसी अठारह लीटर वाली गायें आपको आगे ले बढ़ा सकती है? नहीं, ये चीज़ आप लॉस में जा सकते हो इस चीज़ में। तो मैं आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि सबसे पहले तो पेडिग्री, जो गायें आप खरीद रहे हो या बछड़ी खरीद रहे हो, कम से कम उसके फादर मदर का आपको पता हो।
ठीक है। ठीक है।
दूसरा, अगर दूध वाली गाय खरीद रहे हो तो किसान, उस किसान से खरीदो जिस पे आप ट्रस्ट कर सकते हो, जिसके फार्म में आपको पता है कि इतना दूध दे सकती है या देती है, और जो किसान आपको सच बता सकता है। मतलब जो अपने लिंक्स हैं, नॉर्मली एक दूसरे को हम जानते हैं, तो कोशिश कीजिए उन लिंक्स के अंदर से गायें उठाने का।
ठीक है।
उससे क्या है कि आपको सच्ची बात मिलेगी कि इतना दूध दिया भाई, इतना नहीं दिया, ये प्रॉब्लम्स रही, ये प्रॉब्लम्स नहीं रही, तो उस अकॉर्डिंग आप गाय को सिलेक्ट कर सकते हो।
ठीक है।
पर फिर भी हमारी कभी कभी मजबूरी बन जाती है कि हमें बाहर से कहीं ना कहीं से गायें खरीदनी पड़ती है जहाँ से हमें एक दूसरे को नहीं जानते होते और धोखा होने के चांसेस रहते हैं।
ठीक है। ठीक है।
पर अगर धोखा हो गया तो अच्छा बुल सेलेक्ट करके, अच्छा सीमन यूज़ करके आप जो नेक्स्ट जनरेशन ले रहे हो उसमें इम्प्रूवमेंट कर सकते हो, क्योंकि जो चीज़ अब आपके घर पे आके खड़ी हो चुकी है ना, उसका कोई इलाज नहीं है।
हाँ जी हाँ जी। ठीक है। हाँ जी हाँ ठीक है।
तो अच्छा बुल यूज़ करो, अच्छा सीमन यूज़ करो और जो नेक्स्ट बच्चा आएगा उसको अच्छे से तैयार करके उम्मीद करते हैं अपनी माँ से अच्छा परफॉर्म करेगा। सर, आपने इसको प्रॉफिटेबल बनाने के लिए मेरे से पूछा, पहले तो मैंने आपको ब्रीड सिलेक्शन, गाय की सिलेक्शन बता दी जिसने आपको दूध देना है।
हाँ हाँ जी हाँ जी।
दूसरा सर, हम लोग क्या करते हैं, जो लोग डेयरी की आ, वो करते हैं ना, कोर्सेज करते हैं, उसके बाद मैंने उनमें क्या देखा था कि उनको ये लगता है कि दस गायें रख के आ, हमारा फार्म प्रॉफिट में आ जाएगा, दो गायों से प्रॉफिट में नहीं है पर दस से प्रॉफिट में आ जाएगा।
हाँ जी हाँ जी। ठीक है।
ये ये चीज़ को थोड़ा सा पॉइंट को मैं क्लियर करना चाहता हूँ।
हाँ जी।
दस गायें रखने से भी आपका फार्म प्रॉफिट में नहीं आ सकता।
ठीक है।
अगर आप सस्ते में दूध दे रहे हो, पैंतीस रुपये, चालीस रुपये, पैंतालीस रुपये अगर आप अपना दूध का रेट दे रहे हो ना सर, तो नहीं आ सकता, आपका घाटा बढ़ने वाला है उसमें, क्योंकि जितना आप खर्चा कर रहे हो उससे कम रेट का आप अपना दूध सेल कर रहे हो।
हाँ जी हाँ जी। ठीक है। ठीक है।
और दूसरी बात, जब हम कंपनीज को सेल करते हैं, किसी ब्रोकर को बीच में लेते हैं, तो वो अपना कमीशन भी रखते हैं और हमारे हमें अपनी चीज़ का पूरा रेट नहीं मिल सकता।
हाँ जी।
तो मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट ये करूँगा, चाहे पाँच गायें रख के काम शुरू कीजिए, पर सबसे पहला जो आपका फोकस होना चाहिए आपकी मार्केटिंग का। आप अपनी मार्केट खुद बनाइए, खुद अपना कस्टमर सेलेक्ट कीजिए, अपने कस्टमर तक बेस्ट क्वालिटी का मिल्क, घी, बटर वहाँ पे प्रोवाइड करवाइए। यही चीज़ आपको मिल्क का एक अच्छा रेट ही आपके फार्म को आगे बढ़ा सकता है। अगर आप मिनिमम साठ, सत्तर, अस्सी रुपए के बीच में अपना दूध बेचते हैं तभी आपका फार्म सर्वाइव कर सकता है।
ठीक है।
नहीं तो हम अगर इतने सस्ते में दूध देना शुरू कर रहे हैं, वो भी हाई क्वालिटी का प्योर चीज़, तो मुझे नहीं लगता कि बहुत समा हम अपनी जेब में से पैसे डाल सकते हैं। ये एक प्रैक्टिकल बात है।
जी सर जी, ज़्यादातर हम देख रहे हैं कि जो गाँव के लोग हैं, जो फार्मर हैं, वो पशुपालन के कित्ते को छोड़ रहे हैं, क्योंकि ये मानते हैं वो कि ये एक घाटे का सौदा है।
बिल्कुल सर।
इसके पीछे आप एक शहर में रह रहे हैं, एक बढ़िया देसी काऊ का फार्म चला रहे हैं और आपके पास खुद की अपनी ज़मीन भी नहीं है।
नहीं है जी।
और आप हमें ये बताएं कि आप कैसे इस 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 फार्म को मैनेज कर रहे हैं।
सर आ, इसका मैं आपको बताता हूँ, जो आ, लोगों का ये छोड़ने का कारण है, वो एक तो इस चीज़ से दूर नहीं भागा जा सकता कि जो महंगाई हो गई है बहुत एक्सेस हो गई है, पर फिर भी महंगाई होते हुए भी जब और काम चल रहे हैं तो ये क्यों नहीं चल सकता।
हाँ जी। ठीक है।
इसके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हम हमारे अंदर भी है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि हम दूध के पूरे रेट नहीं ले पा रहे हैं, हम थोड़ा सा एफर्ट करने को तैयार नहीं है।
ठीक है।
हम लोग क्या करते हैं कि हम बस गाड़ी आई कंपनी की और हमने दूध दे दिया फैट के हिसाब से, और मंथ के एंड में जब हम हिसाब निकालते हैं तो देखते हैं घाटा। ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले तो हमें उठना पड़ेगा और अपनी मार्केट खुद सेट करनी पड़ेगी। सोशल मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया पे अपनी एड्स पोस्ट करिए, लोगों को बताइए कि आप एक अच्छा काम कर रहे हैं और आप अच्छी चीज़ उनको प्रोवाइड करवा सकते हैं।
ठीक है। ठीक है।
लोगों आपको मार्केट में अपना ट्रस्ट बिल्ड करना पड़ेगा।
ठीक है।
लोग आपको, आप विश्वास नहीं करेंगे, सौ रुपये किलो दूध बेच रहे हैं और तीन हज़ार रुपये प्लस का घी बेच रहे हैं देसी गाय का। मैं मतलब देसी गाय की बात कर रहा हूँ।
हाँ जी, हाँ जी।
ओवरऑल मतलब मैं एक एग्जांपल के तौर पे आपको बता रहा हूँ कि कुछ ऐसा करके, क्योंकि उन्होंने भी अपनी मार्केट सेट की, लोगों को बताया कि हम उनको क्या प्रोवाइड करवा सकते हैं।
ठीक है।
तो कुछ इस तरीके की चीज़ों को हमें फॉलो करना चाहिए, पर हम लोग ये चीज़ें नहीं कर रहे हैं।
जी।
दूसरा क्या होता है सर, ये चीज़ ना हमने अगर की है तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि बाबूजी बन के चेयर पे बैठ के हम फार्म को ना देखें, हमें खुद फार्म के अंदर उतरना है, खुद गोबर खींचना है, खुद दूध निकालना है। जो हमारा गौ सेवक है या जो हमारा वर्कर है उसके साथ लग के खुद काम करवाना पड़ेगा।
ठीक है।
इससे क्या होगा कि एक तो फार्म में जो भी प्रॉब्लम आने वाली है, अगर आप मिल्किंग करते हैं ना अपने गायों की या अपनी भैंसों की, तो जो दूध होता है, दूध आपको सबसे पहले बताता है कि आपके फार्म में कुछ ना कुछ कमी आ रही है, या तो आपका फीड मैनेजमेंट में प्रॉब्लम है, दूध घट रहा है, या मस्टाइटिस आने वाला है। तो आप सबसे पहले ये चीज़ को पकड़ते हैं।
ठीक है।
अगर आप खुद मिल्किंग करेंगे तो आप आधी बीमारियों को खुद पकड़ जाएंगे। दूसरा, आप गायों के बीच में रह रहे हैं, आप गोबर खींच रहे हैं, आप गोबर का टेक्सचर देखेंगे, आपको पता लगेगा कि अनाज पच नहीं रहा है और इसको पच पचना चाहिए, कहीं ना कहीं ह्यूमन डिस्टर्ब है, कोई बछड़ा बछड़ी दूध नहीं पी रहा है, मतलब बहुत तरीके की बीमारियों को, ये तो मैं मोटा मोटा जो अभी दिमाग में आया मैंने बोल दिया, पर अगर आप इस फील्ड के अंदर, इस फार्म के अंदर आप उतरते हैं, आप खुद काम करते हैं, तो आप दसों बीमारियों को पकड़ सकते हैं, जिससे आपका दवाइयों का खर्चा, डॉक्टरी खर्चा कम हो जाएगा।
ठीक है। ठीक है। हाँ जी, हाँ। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। ठीक है। हाँ जी। ठीक है।
दवाइयाँ बहुत महंगी हो गई हैं सर।
ठीक है।
दूसरा, हम एक्सेसिव हार्मोन और एंटीबायोटिक्स यूज़ करते हैं। हार्मोन क्या होता है, एक समय के लिए हमें हेल्प कर देता है, पर जब एक्सेसिवली यूज़ करते हैं तो कहीं ना कहीं उसके बुरे प्रभाव भी हमारे एनिमल के ऊपर आते हैं और हमारी सेहत के ऊपर, जो हम दूध पी रहे हैं उनके ऊपर तो आते ही आते हैं।
ठीक है।
तो इन चीज़ों से हमें बचना चाहिए। और मेरी बात करें तो सर, मैं खुद अपने फार्म का काम करता हूँ, मेरे पास गौ सेवक भी है, उसके साथ सुबह शाम मैं अपना जो व्यापार करता हूँ, बिजनेस करता हूँ, उसके बाद आ, समय निकाल के मैं उसके साथ काम भी करवाता हूँ यहाँ पे, और अपनी मैनेजमेंट, अपना फीड वगैरह खुद बनवाता हूँ समय निकाल के महीने में एक बार, और अपने सामने अपने फार्मूले से ही फीड्स को तैयार करवाता हूँ।
ठीक है जी। ठीक है। ठीक है। ठीक है जी। ठीक है।
फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो मेरे पास डॉक्टर्स बहुत अच्छे हैं, मैं बिल्कुल इनिशियल स्टेज के ऊपर डॉक्टर से कंसल्ट करके उस बीमारी को बढ़ने से बचा लेता हूँ।
ठीक है।
तो मेरा इस चीज़ को मैनेज करने का, बचाए रखने का सबसे बड़ा तरीका ये है कि मैंने दवाइयों का खर्च बहुत कम कर दिया।
ठीक है।
जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है वो मैं अपने फार्म पे यूज़ नहीं करता। वो अगर एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ, लोग दो दो हज़ार, तीन तीन हज़ार रुपये का कैल्शियम यूज़ कर देते हैं।
हाँ जी।
एक्चुअल में कैल्शियम क्या है? चूने, चूना ही तो होता है सर वो। चूने के अलावा तो कैल्शियम का कोई और सोर्स है ही नहीं है।
ठीक है।
तो मैं पान वाले से चूना लेके आता हूँ, उस चूने से कैल्शियम तैयार करता हूँ खुद का होममेड, और उससे मेरे को बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। मेरे गायों का दूध भी मेंटेन है और ये भी मैंने फेस किया कि जिस दिन मैं वो चूना नहीं देता, दो दिन के अंदर दूध भी थोड़ा सा डाउन आ जाता है।
ठीक है।
तो सिर्फ दस पंद्रह बीस रुपए के अंदर मेरा कैल्शियम तैयार हो रहा है, तो मुझे दो हज़ार रुपये लगाने की क्या ज़रूरत है। मैंने यहाँ पे अपनी कॉस्टिंग बहुत कम कर दी है।
ठीक है।
और इसके बाद जैसा मैंने आपको बताया कि दूध मैं कुछ भी रख लूँ, अगर मैं दूध सस्ते रेट पे दे रहा हूँ तो मैं सर्वाइव नहीं कर सकता, मैं दो या तीन साल के अंदर ख़त्म हो जाऊँगा, मुझे ये शौक़ छोड़ना पड़ेगा।
ठीक है।
पर मैं अपना दूध और घी को अच्छे रेट के ऊपर सेल कर रहा हूँ, मेरी गायें खुद का खर्च बड़े आराम से निकाल लेती हैं।
ठीक है।
जी सर।
हाँ जी सर जी, सोनू छः साल हो गए अपना फार्म चलाते हुए, आपको क्या क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी और क्या क्या इम्प्रूवमेंट हुई?
हाँ जी सर, जब हमने स्टार्टिंग की थी तो एक आम फार्मर के जैसे जो हर फार्मर फेस करता है, वो सबसे बड़ी चीज़ थी कम मिल्क, थोड़ा मिल्क, फिर उसके बाद रिपीट ब्रीडिंग और थोड़ा दूध होते हुए भी मैस्टाइटिस।
हाँ जी। ठीक है। हाँ जी।
तो आ, मैं आप सब भाइयों से ये आप लोगों को बता देना चाहता हूँ मस्टाइटिस के मुद्दे के ऊपर कि जो मैस्टाइटिस है वो किसी ब्रीड के साथ नहीं होता कि इस ब्रीड में मैस्टाइटिस बहुत आता है, नहीं। जो मैस्टाइटिस है वो आपकी पुअर मैनेजमेंट के कारण आता है। अगर आप अपने फार्म की साफ़ सफाई और अच्छे से देखभाल कर रहे हैं तो मस्टाइटिस के ऊपर काबू पाया जा सकता है, जो कि मैंने पिछले तीन साढ़े तीन साल में हंड्रेड परसेंट आप ये मान के चलिए कि मस्टाइटिस को मैंने काबू कर लिया। आज मेरे पास चौदह से पंद्रह लैक्टेशन वाली एक गाय भी खड़ी है, उसके भी चारों थन चलते हैं।
ठीक है। ठीक है।
तो मैं ये मानूंगा कि किसी ना किसी तरीके से कुछ अच्छे रूल्स को फॉलो करते हुए मैंने मैस्टाइटिस के ऊपर तो काबू पा लिया है।
हाँ जी।
दूसरी सो जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम मैंने फेस की थी वो थी रिपीट ब्रीडिंग।
ठीक है।
ये भी लगभग आज इस पूरा इंडिया ही इस चीज़ को फेस कर रहा है। अब भी कभी कभी मेरी गाय रिपीट हो जाती है, मैं ये नहीं बोलूँगा कि हंड्रेड परसेंट सफल हूँ, पर रिपीट ब्रीडिंग पे काबू पाने के लिए मैंने एक चीज़ को फॉलो किया था, एक आ, कि जैसी आपकी गाय ब्याह जाती है, डिलीवरी हो जाती है, डिलीवरी के दस पंद्रह दिन बाद जब एआई करवानी है उस समय के दरमियान, मतलब डेढ़ से दो महीने, मैं न्यूट्रिशन का बहुत ही खास ख्याल रखता हूँ, डीवॉर्मिंग का बहुत खास ख्याल रखता हूँ।
हाँ जी। ठीक है।
मैनेजमेंट तो ऑल ओवर मैं पूरा साल ही ध्यान रखता हूँ, पर उस टाइम की जो सेवा होती है गाय की, उसमें मैं trace minerals, mineral mixtures, deworming और हरा चारा और जो भी चीज़ रिक्वायर्ड है एक गाय को, वो भरपूर मात्रा में देता हूँ और जो एनवायरनमेंट का स्ट्रेस है उससे उसको फ्री रखने की कोशिश करता हूँ।
हाँ जी। ठीक है। ठीक है।
इससे क्या चीज़ होती है कि जितनी आपकी गाय हैप्पी होगी, खुश होगी, उतना आप रिपीट ब्रीडिंग को कम फेस करोगे।
ठीक है। ठीक है जी।
फिर उससे नेक्स्ट जो चीज़ थी वो था एक अच्छा सीमन सिलेक्शन।
ठीक है।
उसके लिए सर मैंने आज से दो ढाई साल पहले अपना सीमन कंटेनर खरीद लिया था जी, क्योंकि उससे पहले मैं मस्ट रिपीट ब्रीडिंग को फेस कर रहा था। वो भी एक बड़ा कारण था कि शायद जो भी डॉक्टर मेरे पास एआई के लिए आए थे उनके पास शायद सीमन की जो क्वालिटी थी वो मेंटेन नहीं थी।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
मेरे अंदर भी कमियां थी, पर ये भी एक छोटा सा कारण रहा था उस चीज़ में।
ठीक है ठीक है जी।
तो मैंने अपना कंटेनर लिया, उसमें थॉइंग मीटर मैं अपने पास रखता हूँ, उसमें गैस रिफिलिंग प्रॉपर समय पे करवाता हूँ और आज लगभग मेरी गायें समय से प्रेग्नेंट होती हैं और एक अच्छा अपनी बुल सिलेक्शन के कारण मैं अपने फार्म में अच्छा रिजल्ट ले रहा हूँ।
हाँ जी। ठीक है। ठीक है जी। ठीक है।
फिर मैंने आपको बताया था अभी दूध की कमी मैंने फेस की थी, पर जो अब मेरे खुद की होम ब्रीड है जिनको मैं घर पे तैयार करके जो बछड़ियाँ आज दूध पे आई हैं, जितना एक्सपेक्टेड था उससे ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं।
हाँ जी हाँ जी। ठीक है जी। ठीक है।
तो मैं ये मानूंगा कि जो मैंने बुल सिलेक्शन या सीमन सिलेक्शन किया वो सही था, आज मैं सही ट्रैक पे ट्रैक के ऊपर चल रहा हूँ।
ठीक ठीक है।
जी सर,
हाँ जी सर जी, आपसे बात करके हमें बहुत अच्छा लगा और हम उम्मीद करते हैं कि आपकी ये जानकारी काफ़ी फार्मर के लिए लाहेवंद होगी और सबसे आखिर में हम आपका धन्यवाद करते हैं।
thank you sir.
ठीक है सर। हाँ जी दर्शक वीरों, उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। ऐसी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। ठीक है।